नमस्कार साथियों, मैं sumer choudhary एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel librarian Guruji पर। साथियों, Rajasthan librarian को लेकर हम सेकंड यूनिट पढ़ रहे थे और सेकंड यूनिट के तहत अब तक हमने लगभग पांच क्लासें देखी थी। पांच क्लासों में हमने कंसेप्ट को देखा था, उसके बाद उससे संबंधित क्वेश्चन हम देख रहे थे और क्वेश्चन के इससे पूर्व हमने दो वीडियो डाल दिए हैं, अर्थात दो क्लासें अपलोड कर दी हैं, जिसमें क्वेश्चन नंबर 38 तक के हमने करवा दिए हैं और आज क्वेश्चन नंबर उनचालीस से आगे हम करेंगे। जो साथी आज इस वीडियो पर आया है सीधा, वो इससे पूर्व का कंसेप्ट देके और उसके बाद ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करे। उम्मीद करता हूं आप इन क्वेश्चनों को कर पाएंगे और कमेंट बॉक्स में जवाब दें कि कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं, क्योंकि ये हमने पढ़ लिया है और जो पढ़ लिया है उसी में से हम क्वेश्चन लेके आए हैं। आपको अपनी तैयारी का आकलन स्वयं को कर लेना है। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास को। देखिएगा क्वेश्चन नंबर उनचालीस क्या कहता है कि स्वतंत्र फलकित और स्वतंत्र फलकित, स्वतंत्र फलकित अर्थात फ्रीली फैसेटेड, और फ्रीली फैसेटेड अपना सीसी का कौन सा संस्करण था? फ्रीली फैसेटेड सीसी का सातवां एडिशन है, उसकी बात कर रहा है। स्वतंत्र फलकित वर्गीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? चार कथन दे रखे हैं और उसके बाद कोड दे रखे हैं, आपको बताना है इनमें से कौन-कौन से कथन सही हैं। तो देखते हैं पहला कथन क्या है। यह पुस्तकालय वर्गीकरण के विकास के अंतिम चरण है। बिल्कुल अंतिम चरण है, क्योंकि सीसी का सातवां एडिशन अंतिम एडिशन है और उसी की ये बात कर रहा था, तो बिल्कुल अंतिम चरण तो है, तो ये कथन तो एकदम सत्य है। दूसरा क्या कहता है, यह अभिधारणाओं और सिद्धांतों पर आधारित है। बिल्कुल सीसी का सातवां एडिशन अभिधारणाओं और सिद्धांतों पर ही आधारित है। जब हम सीसी पढ़ेंगे तो ये चीज और अच्छे से आपकी क्लियर हो जाएगी। तो ये बात भी सौ प्रतिशत सत्य है। तीसरा कथन क्या कहता है, यौगिक विषय के लिए फलक सूत्र का पूर्व निर्धारण नहीं होता है। मतलब फलक सूत्र पूर्व में निर्धारित नहीं होता है यौगिक विषय के लिए। तो ये बात भी एकदम सत्य है, यौगिक विषय के लिए ध्यान रहे इस चीज का। फैसेट फॉर्मूला पूर्व निर्धारित नहीं होता है, सत्य बात है। डी ऑप्शन क्या कहता है, यह वैश्लेषी संश्लेषी आधारित होती है। वैश्लेषी संश्लेषी का मतलब होता है जोड़ जोड़ करके नंबर बनाते हैं।
विषयों के नंबर जोड़ जोड़ के हम बनाते हैं, पहले उसका विश्लेषण करते हैं और फिर उसके बाद उनका संश्लेषण हम कर देते हैं। तो वैश्लेषी संश्लेषी आधारित होती है, अतः प्रत्येक विषय के लिए अलग-अलग पक्ष परिसूत्र का निर्धारण किया जाता है। प्रत्येक विषय के लिए सीसी के सातवें एडिशन में फैसेट फॉर्मूला दे रखा है, तो ये बात भी 100% सत्य है। तो अपने चारों कथन सत्य हैं, इस हिसाब से अपना आंसर क्या बैठेगा देखिएगा, जिसमें ये रे ल व चारों सही हो, तो ये रे ल और व अपना आंसर क्या बन जाएगा भाई, से बन जाएगा। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 क्या कहता है, वर्गीकरण प्रणाली के प्रकार निम्न में से कौन से हैं, वर्गीकरण की पद्धतियां कौन-कौन सी होती हैं। ये टॉपिक हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था, कितने प्रकार वर्गीकरण पद्धतियों के हैं और इनमें से कौन-कौन से प्रकार होते हैं। तो देखिएगा, परिगणनात्मक हमने पढ़ा था, एन्यूमरेटिव classification बिल्कुल पढ़ी थी, अगर पढ़ी थी तभी तो है। लगभग परिगणनात्मक, जिसे प्राय परिगणनात्मक ये बोल रहा है, लगभग परिगणनात्मक वर्गीकरण पद्धति, बिल्कुल लगभग परिगणनात्मक भी हमने पढ़ा था, ऑलमोस्ट एन्यूमरेटिव classification भी हमने पढ़ा था। फलकित वर्गीकरण जिसे कहते हैं हम पक्षात्मक वर्गीकरण, सीसी पक्षात्मक ही तो है, पक्षात्मक अर्थात फैसेटेड स्कीम, तो फैसेटेड भी हमने पढ़ा है, ये भी सत्य बात है। और लगभग पक्षात्मक वर्गीकरण पद्धति भी हमने पढ़ी है। तो परिगणनात्मक और लगभग परिगणनात्मक दो ये पढ़ी, पक्षात्मक और लगभग पक्षात्मक दो ये भी पढ़ी है हमने। इसका मतलब चारों बातें सत्य है। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा बन रहा है, ये रे ल और वह ऑप्शन नंबर से बन जाएगा। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, आप देखते जाएं और चेक करते जाएं कि आप कर पा रहे हैं या नहीं। देखो ये भाषा का थोड़ा सा फेर है, इसीलिए मैं कहता हूं आप इनको इंग्लिश में याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहां तो हिंदी में है, वहां आपको बाइलिंगुअल मिलेंगे। ये वर्गीकरण प्रणाली के प्रकार कौन-कौन से हैं, वैसा ही क्वेश्चन है, देखिएगा। देखिए, कठोर फलकित, कठोर फलकित अर्थात रिजिडली फैसेटेड, कठोर फलकित अर्थात रिजिडली फैसेटेड, जटिल पक्षात्मक जिसे हम कहते हैं, तो रिजिडली फैसेटेड होता है, हमने पढ़ा है। स्वतंत्र फलकित फ्रीली फैसेटेड बिल्कुल पढ़ा है, सीसी का सातवां संस्करण होता है, ये भी हमने पढ़ी है। परिगणनात्मक वर्गीकरण बिल्कुल हमने पढ़ा है, परिगणनात्मक ही तो होती है, एलसीसी राइडर classification दोनों परिगणनात्मक है और दोनों ही शुद्ध परिगणनात्मक है, ध्यान रखिएगा।
और लगभग परिगणनात्मक, डीडीसी के लास्ट के एडिशन क्या है, लगभग परिगणनात्मक ही तो है, तो ये भी सही है। इसका मतलब इसमें भी चारों बातें सत्य हैं। तो ये रे ल और व, ऐसा ऑप्शन बन रहा है अपना से। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस क्या कहता है, जोड़ी मिलान करनी है, और जोड़ी तो आपको सबको मिलाना बहुत अच्छे से आता ही होगा, तो देखते हैं। देखिएगा, Colon Classification के एक से लेकर तीन तक के संस्करण है। इधर क ख ग घ दे रखा है और इधर ये र ल व दे रखा है। आपको मिक्स करना है कि किसके लिए कौन सी बात सत्य है। Colon Classification के प्रथम तीन संस्करण है क्या थे भाई? कठोर फलकित अर्थात रिजिडली फैसेटेड थे। हमने पढ़ा था कि इसके प्रथम तीनों संस्करण क्या थे, रिजिडली फैसेटेड थे, अर्थात जटिल पक्षात्मक थे, कठोर पक्षात्मक थे, कठोर फलकित हैं। तो ये तो ऐसे के ऐसे मिल गया, क के सामने तो ये आ जाएगा। दूसरा देखिए, Colon Classification के चार से लेकर छह संस्करण, चौथा, पांचवा और छठवां क्या थे, लगभग पक्षात्मक थे, लगभग पक्षात्मक या लगभग स्वतंत्र, ऑलमोस्ट फ्रीली फैसेटेड थे। फुल्ली फ्रीली सातवां था, ऑलमोस्ट फ्रीली फैसेटेड कौन सा था, चार से लेकर के छह, और छठवां रिवाइज भी इसी में आता है, तो ये भी सीधा का सीधा मिल गया। अगला गए ऑप्शन क्या कहता है, Colon Classification का सातवां, बिल्कुल स्वतंत्र फलकित था, फ्रीली फैसेटेड, या फिर हम कहते हैं फुल्ली फ्रीली फैसेटेड, तो ये भी अपना सही है। तीनों सही है तो चौथा अपने आप सही हो गया। बिब्लियोग्राफिक classification, और मैंने आपको बताया था बिब्लियोग्राफिक classification को हम किसके साथ जोड़ते हैं, बोले यूडीसी बन रही है बबली, और यूडीसी क्या था, लगभग आपकी क्या थी भाई, पक्षात्मक थी। तो यूडीसी है तो ये भी लगभग पक्षात्मक ही होगी, तो अर्थात जिसे कहते हैं प्राय फलकित, ऑलमोस्ट फैसेटेड। तो ऐसा ऑप्शन जिसमें क के सामने ये, ख के सामने रे, ग के सामने ल और घ के सामने व हो, मतलब ये रे ल व डायरेक्ट हो, तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है देखते हैं। ये आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, ये रे ल व, ये रे ल और व। अपना आंसर क्या बन जाएगा, द बन जाएगा। क के सामने ये, ख के सामने रे, ग के सामने ल और घ के सामने व, अपना आंसर क्या बन जाएगा, द बन जाएगा। आंसर मैंने यहां भी दे दिए हैं, देख लीजिएगा आप।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस क्या कहता है। फिर से जोड़ी मिलान करवा रहा है और जोड़ी हम मिला देंगे, बिल्कुल मिला देंगे। परिगणनात्मक वर्गीकरण है, एन्यूमरेटिव classification जिसे आप कहते हैं। और इसके लिए मैंने आपको बताया था कि परिगणनात्मक वर्गीकरण की जो पद्धति होती है इसे हम मार्क व पार्क प्रणाली के नाम से भी जानते हैं। बताया था आपको बहुत अच्छे से, बोले मार्क करो, वहां से नंबर उठाओ और पुस्तक के ऊपर सीधा पार्क कर दो, किताब के ऊपर सीधा नंबर पार्क कर दो अर्थात लिख दो। बने बनाए नंबर दे रखे हैं, वहां से उठाने हैं डिक्शनरी के जैसे वर्गीकरण पद्धति से, और ऐसे कैसे किताब पर लिख देने हैं, मार्क करके इस पुस्तक पे क्या कर देना है, पार्क कर देना है। तो ये बात तो बिल्कुल सत्य है। लगभग पक्षात्मक वर्गीकरण अर्थात लगभग पक्षात्मक है, अधिकतर विषयों के नंबर बने बनाए हैं, लगभग के तो हैं लेकिन कुछ एक के बनाने हैं पक्षों को जोड़ जोड़कर, या परिगणनात्मक है तो बिना पक्षों को जोड़ के बनाएंगे। <clears throat> लगभग फलकित वर्गीकरण अर्थात अधिकतर विषयों की बड़ी परिगणनात्मक अनुसूची है, बिल्कुल ये बात भी एकदम सत्य है। तो पहले में भी सीधा का सीधा है और यहां पर भी डायरेक्ट दे रखा है। कठोर फलकित अर्थात रिजिडली फैसेटेड, रिजिडली फैसेटेड पूर्व निर्धारित फलक सूत्र के साथ वर्गीकरण, इसमें हम कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते, ऐसे कि ऐसे फैसेट फॉर्मूला दे रखा है उसी के हिसाब से नंबर लगाने हैं। तो ये बात भी बिल्कुल कठोर है, आप उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते। ठीक है जी, ये भी सही है। तीन सही हो गए तो चौथा अपने आप हो गया। स्वतंत्र फलकित अर्थात सीसी के सातवें एडिशन की बात हो रही है और यह बिल्कुल अभिधारणा और सिद्धांतों पर आधारित है। ये पिछले क्वेश्चन में भी हमने देखा था, संश्लेषी वैश्लेषी है, नंबर जोड़ जोड़ के हम बनाते हैं। तो ये बात भी पूर्णतया सत्य है। तो यह रे ल और व इसका आंसर हो जाएगा। और ऐसा कोड कौन सा बन रहा है जिसमें यह रे ल और वह हो, इसमें भी अपना आंसर क्या बन जाएगा, डी बन जाएगा भाई। ठीक है, इसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर चौवालीस क्या कहता है, वर्गीकरण की फलकित योजनाएं कौन सी हैं, अर्थात पक्षात्मक वर्गीकरण की पद्धतियां इनमें से कौन कौन सी हैं, फैसेटेड स्कीम कौन कौन सी हैं। देखिएगा यूडीसी, यूडीसी पक्षात्मक है क्या भाई, यहां सीधा बोल रहा है पक्षात्मक बतानी है आपको। अब वो लगभग हो भले ही पूर्ण रूप से पक्षात्मक हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर पक्षात्मक होनी चाहिए। ठीक है, तो फलकित योजना की बात कर रहा है, पक्षात्मक की बात कर रहा है। तो आपकी यूडीसी क्या है, लगभग पक्षात्मक ही तो है। यूडीसी बबली, मतलब बबली यूडीसी बन रही है ना, तो बबली और यूडीसी दोनों ही क्या है, पक्षात्मक है, दोनों साथ में है। ठीक है, राइडर का अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण, राइडर इंटरनेशनल classification जो कि 1961 में आई थी, वो क्या है? राइडर का अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण। और राइडर को मैंने आपके सामने जोड़ा था, ले सीसी राइडर, बोले सीसी ले ले राइडर, राइड ले सीसी राइडर, तो राइडर क्या करता है, सीसी ले रही तो गाड़ी चलाया करे है, जोड़ा था ना अपन ने। तो ये तो क्या थी, शुद्ध रूप से परिगणनात्मक थी। राइडर शुद्ध रूप से परिगणनात्मक है, पक्षात्मक नहीं है, ठीक है, काट दिया गया। द्विबिंदु वर्गीकरण Colon Classification को हमने पढ़ा है, पूर्ण रूप से क्या है वो तो पक्षात्मक वर्गीकरण की पद्धति है ही, जिसमें ऑप्शन ये, रे और व हो वो अपना आंसर होगा। तो देखिए ये रे ले भी है यहां तो, तो ये तो नहीं हो सकता, ये और वह है ये भी नहीं हो सकता, ये रे और वह इसमें है तो अपना आंसर क्या बन गया, ब बन जाएगा, ठीक है। UDC, bibliography classification, Rider international और कोलन, ये सब कब कब आई थी मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था, ठीक है। 1905, 35, 61 और 1933, ये चीजें हमने बहुत पहले देख ली हैं, बार-बार इन चीजों पर डिस्कस करने का कोई फायदा नहीं है, फालतू टाइम वेस्ट करना है। पीछे के वीडियो जाके आप देख लीजिएगा अगर आपको याद नहीं है तो। देखिएगा 45 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, वर्गीकरण की फलकित योजनाएं अर्थात फैसेटेड स्कीम निम्न में से कौन सी है। वही क्वेश्चन है, आपको बताना है पक्षात्मक पद्धति इनमें से कौन कौन सी है। देखिएगा डेवी डीडीसी तो पक्षात्मक है ही नहीं, जिसके शुरू के संस्करण तो क्या थे, शुद्ध रूप से परिगणनात्मक थे, लेकिन जो अंत के संस्करण है वो लगभग परिगणनात्मक है, तो परिगणनात्मक है ये तो पक्षात्मक तो नहीं है, तो काटो इसको। तो बबली, और बबली को हमने पढ़ा था, बोले यूडीसी बन रही है, यूडीसी लगभग पक्षात्मक है, तो बबली भी आपकी पक्षात्मक ही होगी, ठीक है। राइडर का अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण, ले सीसी राइडर और एलसीसी शुद्ध परिगणनात्मक है, एलसीसी है तो राइडर भी है, तो राइडर भी परिगणनात्मक हो गई, पक्षात्मक नहीं है। द्विबिंदु को हम पढ़ते ही हैं, बिल्कुल पक्षात्मक है, तो रे और व जिस ऑप्शन में है वही अपना आंसर होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा अपना, ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, ये मैंने बहुत अच्छे से आपको याद करवाया था। Modern outline of library classification के लेखक कौन हैं, मैंने बताया था आपको। बोले दादाजी क्या करें हैं, बोले छोरा लैंड सु चाल जे रहा है, हम्म बताया था और मैंने आपको इस प्रकार से कुछ याद भी करवाया था। तो मॉडर्न तो बोले आउटलाइन ही मिलसी, मॉडर्न तो आउटलाइन ही मिलसी, तो मिलसी से मिल्स हो जाता है, मॉडर्न आउटलाइन ही मिलसी तो जे मिल्स हो जाता है। बहुत अच्छे से आपको करवाया था।
क्वेश्चन नंबर सैंतालीस क्या कहता है, सुनिएगा। निम्न में से किसे प्रथम क्लासिफिकेनिस्ट माना जाता है? पहले क्लासिफिकेनिस्ट के रूप में आपने बहुत अच्छे से पढ़ा था कि ईसी रिचर्डसन को प्रथम क्लासिफिकेनिस्ट माना जाता है पूरी दुनिया का। तो प्रथम क्लासिफिकेनिस्ट ईसी रिचर्डसन है, तो अपना आंसर क्या हो जाता है, बी बन जाएगा। बहुत अच्छे से आपको याद करवाए थे मैंने ये क्वेश्चन, और आप स्वयं चेक करिए क्या इनके जवाब आप दे पा रहे हैं। देखिएगा, ये भी मैंने आपको करवाया था जब हमने classification के शुरुआती वीडियो करे थे, उस समय ये चीजें आई थी आपके सामने। जब हम इसी रिचर्डसन को पढ़ रहे थे तो ये चीजें आपके सामने आई थी। वर्गीकरण सैद्धांतिक और प्रायोगिक, classification थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल पुस्तक अपन ने पढ़ी थी। कब आई थी? कुछ किताबों में 1901 दे रखा है और कुछ किताबों में 1910 दे रखा है, दोनों याद कर लेना, ठीक है। 1901 और 1910 दोनों ही ऑथेंटिक, दोनों के ऑथेंटिक सोर्स हैं। कुछ में 1901 का भी ऑथेंटिक सोर्स दे रखा है यूनिवर्सिटी की कुछ पुस्तकों में, और 1910 के भी ऑथेंटिक सोर्स हैं दे रखे हैं। कलकत्ता पब्लिक जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी की जो पुस्तकें हैं उनमें 1910 भी बता रखा है, कुछ पुस्तकें और भी हैं वहां भी 1910 बता रखा है, लेकिन बहुत सी पुस्तकें ऐसी हैं जहां 1901 भी बता रखा है। तो दोनों सन आप याद कर लीजिएगा, आपके पास और कोई इलाज है ही नहीं। तो कब आई थी? 1901 या 1910। वर्गीकरण सैद्धांतिक और प्रायोगिक, classification थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल के लेखक कौन थे? ईसी रिचर्डसन, जो कि पुस्तकालय वर्गीकरण के ऊपर पहली पाठ्य पुस्तक थी, पहली टेक्स्ट बुक थी। किसने दी थी? ईसी रिचर्डसन ने। और कब? 1901 या 1910 में दी थी। ज्यादातर 1901 ही मिलता है, ठीक है। दोनों चीजें मैंने साथ इसलिए दी हैं ताकि आपको बाद में जब अलग-अलग सन सामने आए तो आप कंफ्यूज ना होए। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 49 क्या कहता है? ये लो वही क्वेश्चन आ गया। वर्गीकरण पर प्रथम पाठ्य पुस्तक कौन सी थी? अभी अपन ने बात करी है, पहली पाठ्य पुस्तक थी वर्गीकरण के ऊपर classification थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल, जो ईसी रिचर्डसन साहब के द्वारा दी गई थी। कहां है ऑप्शन? ये रहा, classification थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल। बहुत गजब के क्वेश्चन है, बहुत आप आसानी से कर पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 50 क्या कहता है? ये भी मैंने करवाया था आपको, ये पुस्तक भी मैंने आपको करवाई थी और उम्मीद करता हूं आप इसका जवाब तो बहुत अच्छे से दे पाएंगे। प्रिंसिपल ऑफ बुक classification के लेखक कौन है? और मैंने आपको याद करवाया था, देखिएगा, प्रिंसिपल ऑफ बुक classification के लेखक मिल्स हैं, रिचर्डसन है, हलमे है या सेवेज है।
प्रिंसिपल ऑफ बुक classification के लेखक कौन थे? मैंने आपको ऐसे याद करवाया था, बोले यार वो प्रिंसिपल बुक को क्लास में के हलवो बनाओगे के, तो हलवा से क्या हो जाएगा? हल में। प्रिंसिपल बुक को क्लास में हलवो बनाओगे के तो हल में हो जाएगा। करवाया था आपको बहुत अच्छे से, याद होगा, और दो चार दिन में भूल गए तो भगवान ही मालिक है तुम्हारा। देखिएगा इक्यावन नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किसके अनुसार समस्त वर्गीकरण को दो भागों अर्थात दो समूहों यांत्रिक और दार्शनिक में बांटा था? मैंने आपको ये बहुत अच्छे तरीके से करवाया था कि विद्वान हुए थे एक जिन्होंने संपूर्ण ज्ञान जगत को दो समूहों में वर्गीकृत कर दिया था, यांत्रिक और दार्शनिक में। कौन थे? हलमे साहब थे। तो कहां गया ऑप्शन हलमे? ये रहा, ई डब्ल्यू हलमे। यांत्रिक और दार्शनिक में संपूर्ण ज्ञान जगत को दो समूहों में इन्होंने वर्गीकृत कर दिया था। तो ऐसे विद्वान कौन थे? E W Hulme. Question number बावन देखिएगा, देखिएगा थ्योरी ऑफ लिटरेरी वारंट की अवधारणा किसने दी थी? लिटरेरी वारंट की अवधारणा मैंने कहा था ना, लिटरेरी वारंट, वारंट की अपन ने बात करी थी, साहित्य मांग का सिद्धांत किसने दिया था? हलमे साहब के द्वारा दिया गया था। कहां गया वो? ये रहा ऑप्शन ए, ई डब्ल्यू हलमे। और आपके सामने भी मैंने इनके आंसर दे दिए हैं, 52 में आंसर आपका ए बन जाता है। देखिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन क्या कहता है? बुक classification के आधार पर, वही क्वेश्चन है, ये पूछा जा चुका है, ये क्वेश्चन आपका महाराष्ट्र स्लेट में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। लिटरेरी वारंट की, देखो लैंग्वेज यही थी, ऐसे कैसे आया था कि बुक classification के आधार पर लिटरेरी वारंट की अवधारणा का प्रथम प्रस्ताव किसने दिया था? लैंग्वेज बदल दी, बात वही है, इसलिए मैंने एक क्वेश्चन साथ में डाला है ताकि आपको पता चले कि एग्जाम में किस प्रकार से पूछा गया था। लिटरेरी वारंट का नाम आते ही आप तो क्या लगा देंगे? ई डब्ल्यू हलमे। कहां गया? ये रहा ई डब्ल्यू हलमे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। लिटरेरी वारंट, देखो मैंने जब पढ़ाया था आपको दोनों चीजें साथ में बताई थी। लिटरेरी वारंट शब्द किसने दिया और इस शब्द को बाद में दोबारा से पुनर्जीवित किसने किया? पुनर्जीवित करने वाले विद्वान कौन थे? लिटरेरी वारंट शब्द को पुनर्जीवित किया ई डब्ल्यू हलमे ने, मिल्स ने, रिचर्डसन ने या सेवेज ने? तो ये विद्वान कौन थे? सेवेज थे। पुनर्जीवित लिटरेरी वारंट शब्द को पुनर्जीवित करने वाले विद्वान सेवेज महोदय थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पचपन क्या कहता है? निम्न में से कौन सी थ्योरी, बहुत गजब का क्वेश्चन है, कौन सी थ्योरी लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन के विकास का प्रथम चरण है? यह चीज मैंने आपको नहीं बताई थी, छूट गई थी, इसलिए मैंने यहां शामिल कर दी। आप निश्चिंत रहिए, कोई चीज छूटेगी नहीं। अगर छूट जाएगी तो मैं क्वेश्चंस के माध्यम से शामिल कर दूंगा। अब सुन लो, कौन सी थ्योरी पूछ रहा है भाई, विकास के प्रथम चरण में कौन सी थ्योरी थी? तो सुनिए, सबसे पहले हमने पढ़ा था ईसी रिचर्डसन, और ईसी रिचर्डसन ने विवरणात्मक थ्योरी सबसे पहले दी थी। बाद में तो सेयर्स महोदय ने भी दी, हलमे ने भी दी, सबने ही दी है विवरणात्मक थ्योरी, लेकिन सबसे पहले ईसी रिचर्डसन के द्वारा विवरणात्मक थ्योरी, जिसे आप डिस्क्रिप्टिव थ्योरी कहते हैं, डिस्क्रिप्टिव थ्योरी कहते हैं, डिस्क्रिप्टिव सिद्धांत कहते हैं, विवरणात्मक सिद्धांत जिसे आप कहते हैं, तो इसी रिचर्डसन ने सबसे पहले दिया। लेकिन एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, विवरणात्मक थ्योरी तो ठीक है रिचर्डसन ने दे दी सबसे पहले, लेकिन गतिशील थ्योरी, डायनेमिक थ्योरी जिसे आप कहते हैं, गतिशील सिद्धांत जिसे आप कहते हैं, वो किसने दिए? तो विवरणात्मक थ्योरी तो दे दी इसी रिचर्डसन ने सबसे पहले, लेकिन गतिशील सिद्धांत एस आर रंगानाथन के द्वारा दिए गए थे। ये दोनों क्वेश्चन आप याद रख लीजिएगा। गतिशील सिद्धांत किसने दिए थे? रंगानाथन ने। और विवरणात्मक सिद्धांत सबसे पहले किसने दिए थे? इसी रिचर्डसन साहब के द्वारा। तो सबसे पहले कौन सी थ्योरी थी प्रथम प्रथम चरण में? विश्लेषणात्मक थ्योरी, विवरणात्मक थ्योरी अर्थात डिस्क्रिप्टिव थ्योरी। ऑप्शन बी अपना आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्रंथालय वर्गीकरण की विवरणात्मक थ्योरी से कौन संबंधित है? वही क्वेश्चन आ गया है, देख लीजिए। विवरणात्मक थ्योरी सबसे पहले तो दी थी ईसी रिचर्डसन ने, ये याद रख लीजिएगा, ईसी रिचर्डसन ने तो सबसे पहले दी, लेकिन जेडी ब्राउन ने भी विवरणात्मक दी है, हलमे ने भी विवरणात्मक है और सेयर्स महोदय की भी विवरणात्मक है। अपन ने पढ़ा था कि रिचर्डसन की क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल नामक जो पुस्तक थी उससे सेयर्स महोदय भी प्रभावित थे, पढ़ा था हमने, मैंने लिखवाया भी था ये चीज, प्रभावित थे। इसका मतलब इसने अगर विवरणात्मक थ्योरी यूज की है तो सेम हो गई ना, तो चारों ऑप्शन सही हैं। तो ऐसा आंसर क्या बन रहा है अपना? ये, रे, ले और वे, ऑप्शन से बन रहा है। ठीक है, अगले वीडियो में अब तक हमने जो पढ़ा है इसके सभी क्वेश्चन आ जाएंगे, उसके बाद हम आगे का अध्ययन करेंगे। ठीक है, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब प्लीज जरूर कर दीजिए। Thank you.